अस्सलाम वालेकुम बच्चों। तो आज हम हा देश माझा इस कविता का भावार्थ देखेंगे। हा देश माझा याचे भान जरासे राहू द्या रे, हा उंच हिमालय माझा, हा विशाल सागर माझा, या गंगा यमुना शेती धरती बाग बगीचा माझा, अभिलाषा याची धरिता कोणी नजर वाकडी करता, या मरण द्यावया स्फुरण आपुल्या बाहू पाहू द्या रे। हा माझा भारत देश आहे। ये मेरा भारत देश है। याची मनोमन जाणीव जराशी राहू दे। मेरे मन में, मेरे दिल में इसकी जान हमें रखनी है। जाणीव यानी क्या? अवेयरनेस, यानी हम लोगों को अपने दिल में जाग, जागरूकता रखनी है। किसके बारे में? हमारे देश के बारे में। हा सर्वात उंच असलेला हिमालय माझा है। यहाँ पर जो सबसे ऊंचा हिमालय है, जिसे हम माउंट एवरेस्ट कहते हैं, वो किसका है? हमारा ही है, हमारे मुल्क की मिल्कियत है। हाँ, अथांग सागर, ये जो लामहदूद समंदर है, ये किसी का है? ये भी हमारा है। माझ्या देशाला यानी कि इस देश को जो वंदन करती है, कौन वंदन करता है? गंगा यमुना है ना। गंगा यमुना क्या करती है? इस देश को आगे, इस धरती के आगे झुकती है। तो ये सब पाक नदियां, पवित्र नदियां, ये क्या है? किसकी है? मेरी है, मेरे जमीन की है, मेरे भूमि की है, है ना। और इस जमीन पर, कि इस भूमि पर जो खेती होती है वो सदाबहार बगीचे से क्या होती है? फूली हुई होती है। वो किसकी है? ये वो भी मेरी है। या माझ्या प्रिय मातृभूमीची अभिलाषा कुण्या परक्याच्या मनात जरी आली, ये मेरी जो प्यारी मातृभूमि है, इसकी जो अभिलाषा है, ख्वाहिश, अगर किसी और के, यानी कोई परक्या यानी क्या, पराया इंसान, तो अगर किसी भी पराये मन में अगर आई तो फिर वाकडा डोळा जर कोणी तिच्यावर केले, आणि जर मेरे देश को, मेरे मुल्क को अगर बुरी नजर से भी देखा तो मैं अपने इस देश के लिए अपनी जान भी कुर्बान कर दूंगा, इस देश के लिए अपनी बलि दे दूंगा, यानी बलि चढ़ जाऊंगा। स्फुरण आपल्या बाहू पाहू द्या, यानी किसके लिए? तो हम सिर्फ अपने देश के, मतलब अपनी जमीन के सुपुत्र है।